डेज लग जाएंगे। और यहाँ पर आपको क्या करना है, पूरे जो है चैप्टर्स को कंप्लीट करना है ना, लगभग four, four to five chapters हैं, then you have to complete within a time,
अब आए आप live, अब आए आप live.
Within a time, ठीक है। तो अब स्टूडेंट चेकआउट कर लेते हैं सबसे पहले कि कौन-कौन स्टूडेंट हमसे जुड़ चुके हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल, बस आप थोड़ा सा मुझे टाइम दीजिए। तो हमारे साथ बच्चे आ गए हैं, हाँ, हाँ, या हमारे यहाँ पर लाए, हमारे साथ बच्चे आ गए हैं, ठीक है। तो thank you student, thank you for coming. और ये हमारे तो जो है बच्चे चले भी गए, आए थे और फिर चले गए, <laughs> I don't know why. अब एक काम करते हैं, चलिए हम थोड़ा सा शेयरिंग कर देते हैं कि शेयर कर देते हैं ताकि इजी टू रीच हो जाए स्टूडेंट। इजी टू रीच के लिए हम शेयर कर देते हैं और then I am sharing ताकि आप लोगों के लिए इजी टू रीच हो। और ये हमने शेयर कर दिया है स्टूडेंट्स। तो, तो यहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे आ गए हैं हमारे साथ। ये हमारे साथ रोहित मोहित है हमारे साथ, ठीक है, और अली है, और फिर से रोहित मोहित है यहाँ पर, और, अ, उज्जवल है, ठीक है, और ये शान अंसारी हैं, अ, जोया अंसारी हैं, और, और भाइयों, हाँ, क्या चैलेंज बताओ आज का, आज का चैलेंज बताओ। आज का चैलेंज कुछ नहीं है, हम भी हैं गुरुजी, अ, thank you sir, आप, आप हैं देवराज जी, गुड, गुड इवनिंग, और अक्षित है। तो बच्चों टेंथ क्लास का यहाँ पर हमने रिवीजन बैच लिया है और इस रिवीजन बैच में हम बहुत जल्दी कोशिश करेंगे कि हम इसको कंप्लीट करें। बस आप लोग शेयर कर दीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए, क्योंकि आपका जुड़ना हमारे एटलीस्ट मेरे लिए तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बच्चों, हम बैच की हम बात करते हैं, ज़्यादा टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे हम लोग। ध्यान रखिएगा, जो बच्चे अभी जो बच्चे इलेवेंथ में हैं उनके लिए ये वाला जो चैप्टर है, ये आपकी जब आप इलेवेंथ में आएंगे या इलेवेंथ में अगर आप हैं भी इस समय, तो लास्ट में आज बच्चों आ जाती है आपकी ह्यूमन फिजियोलॉजी, ठीक है। तो ह्यूमन फिजियोलॉजी में ये चैप्टर्स आते हैं बच्चों। तो अगर आप इलेवेंथ में हैं तो भी आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है, because of अगर आप, अ, जो है आप करना चाहते हैं मेडिकल के अंदर, अगर आप कुछ करना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि इवन मेडिकल वगैरह आप नहीं भी चाहते, आप, अ, I S P C S की कोचिंग भी करना चाहते हैं, तो वहां पर भी आप लोगों की बायोलॉजी से जो है lifeprocess वाला पोर्शन बहुत अच्छा आता है, ठीक, और सब नाइन टेन का बेस होता है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। रेगुलर बैचेस की तरह बहुत ज्यादा डीप में तो मैं नहीं जा पाऊंगा, बट जो main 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 important topic है वो आप लोगों के लिए कवर किए जाएंगे, ठीक है। तो आप बस बने रहिए, बहुत जल्दी से हम स्टार्टअप करते हैं, कवर करते हैं सारी चीजों को, ठीक है।
चलिए स्टार्ट देखते हैं बच्चों। तो हम बात कर रहे हैं LIFE PROCESS की। LIFE PROCESS होता क्या है जरा समझ लेते हैं। एक सिंपल से लैंग्वेज में हम समझते हैं कि LIFE PROCESS क्या होता है। ठीक, तो क्या कह रहा है कि द बेसिक फंक्शन, जी हाँ, the basic function performed by organism to maintain their life on earth called LIFE PROCESS। जी हाँ, एक नॉर्मल ऑर्गेनिज्म हर वो फंक्शन अपनी जिन-, अपने आप को जिंदा रखने के लिए जो सारे फंक्शन करता है वो लाइफ क्या होते हैं बच्चों, उसे LIFE PROCESS कहते हैं। वो फंक्शन कौन से होते हैं, तो लिखा है all living things perform certain LIFE PROCESS। जैसे हमने कहा कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म जिंदा रहने के लिए वो सारे और सारी चीजों को परफॉर्म करता है, बट वो कौन-कौन सी चीजें परफॉर्म करता है बच्चों, उसकी जिंदगी के अंदर आपको ग्रोथ देखने को मिलेगी, वो एक्सक्रीशन करेगा, वो रेस्पिरेशन करेगा, सर्कुलेशन करेगा। All the process like respiration, digestion which together to keep living organism live and perform the job of body maintenance and called its LIFE PROCESS। मतलब एक लिविंग ऑर्गेनिज्म इन सारी चीजों को करने के बाद वो लिविंग रहता है। जी हाँ, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म जब सारी चीजों को इनको कर लेगा तभी वो लिविंग रह पाएगा। फॉर एग्जाम्पल कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है, अगर वो उसकी लिविंग ऑर्गेनिज्म की ग्रोथ रुक जाए तो जिंदा नहीं रह सकता वो, है ना। फॉर एग्जाम्पल अगर उसका एक्सक्रीशन रुक जाए, जैसे हम लोग बीमार होते हैं और अगर बीमार होने पर हमारा एक्सक्रीशन बच्चों रुक गया तो हमारे लिए प्रॉब्लम्स हो जाएगी, बहुत प्रॉब्लम होगी हम लोगों के लिए। ठीक, हम कहें कि रेस्पिरेशन, जी हाँ, अगर किसी का रेस्पिरेशन आपने रोक दिया तो लिविंग ऑर्गेनिज्म वो सांस ही ना ले तो जिंदा नहीं रह सकता, सर्कुलेशन ना हो तो जिंदा नहीं रह सकता। इट मीन्स ये सारी चीजें करना अगर आप करते हैं तो ही आप लिविंग ऑर्गेनिज्म कहलाते हैं। ठीक है, तो आप चाहो तो इसकी डेफिनेशन का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्या है। अब बात आती है वो कौन-कौन से प्रोसेस होते हैं LIFE PROCESS में बच्चों, तो ध्यान रखिएगा, आप ये भी लिख सकते हैं, कभी-कभी ये भी आता है कि आपके पास शॉर्ट्स में आता है कि भाई, अ, एक नंबर में क्वेश्चन आ जाता है, दो नंबर में क्वेश्चन आता है कि आप बताइए LIFE PROCESS के बारे में। तो LIFE PROCESS में आप वहां पर इसको डेफिनेशन को लिखेंगे और लिखने के बाद ये आप ये लिख सकते हैं रिप्रोडक्शन भी होता है, मूवमेंट होता है, transportation, respiration, nutrition, growth, excretion और कंट्रोल। या फिर आप जैसे आपने बताया ये भी एक ही पार्ट है, पर थोड़ा सा इसको क्या करें, थोड़ा सा बढ़ा दिया है, जैसे कि ग्रोथ है, एक्सक्रीशन है, रिप्रोडक्शन है, न्यूट्रिशन है, मूवमेंट, रेस्पिरेशन है, सेंसिटिविटी है। जी हाँ, सेंसिटिविटी यहां पर नहीं है तो यहां पर क्या है, ट्रांसपोर्टेशन नहीं है फॉर एग्जांपल। तो कुल मिलाकर यह है कि सारी की सारी चीजें बच्चों क्या है एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में, जी हाँ, एक लिविंग ऑर्गेनिज्म को जिंदा रखने के लिए सारी चीजें जरूरी होती हैं। अगर कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है और वो एज अ लिविंग ऑर्गेनिज्म रहना चाहता है तो इसको ये सारी चीजें परफॉर्म करनी पड़ेंगी। स्पेशली बच्चों मैं बात करूं तो हायर ऑर्गेनिजम्स की, हायर ऑर्गेनिज्म की बच्चों मैं बात करता हूं तो वहां पर ये सारी चीजें परफॉर्म होती हैं। आई होप सो आपको समझ में आ रहा है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट। अब आ जाते हैं बच्चों lifeprocess के अंदर एक और टॉपिक आता है जो मोस्ट इंपॉर्टेंट में हम काउंट करते हैं, तो वो क्या होता है बच्चों, वो होता है हमारे पास यहां पर, वो होता है बच्चों न्यूट्रिशन। ठीक है, अब बात आती है न्यूट्रिशन में क्या होता है, तो ध्यान रखिएगा न्यूट्रिशन में सबसे पहला हम लेते हैं ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। क्लियर, ध्यान रखना ऑटो का मतलब ही बच्चों होता है सेल्फ, ठीक है, और ट्रॉपिक का मतलब न्यूट्रिशन। तो क्या कह रहा है ऑटोट्रॉपिक में, it is the mode of nutrition in which organism synthesize their own food from simple organic substance such as water and carbon dioxide. मतलब कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना इन ऑर्गेनिक सब्सटेंस से बनाता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड, हम कह सकते हैं वाटर और कार्बन डाइऑक्साइड, अगर केमिकल की फॉर्म में लिखे तो एच टू ओ प्लस क्या लिखा हुआ है, कार्बन डाइऑक्साइड। जी हाँ, इन दोनों का यूज करके कोई ऑर्गेनिज्म अपना खाना बनाता है, तो उस खाना बनाने के तरीके को हम बच्चों क्या कहते हैं, ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन। अब ये कौन करते हैं, ये करते हैं बच्चों ग्रीन प्लांट। जी हाँ, जितने भी ग्रीन प्लांट्स अगर आप देखते हैं वो सारे के सारे क्या होते हैं, ऑटोट्रॉप्स होते हैं। <coughs> सॉरी, क्या लिखा है, green plants are autotrophs, they synthesize food by the process of photosynthesis. अब जब ग्रीन प्लांट्स अपना खाना बना रहे हैं तो उसके तरीके को हम बोलते हैं ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। अब क्योंकि वो ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन कहा, कहा जाता है उनको, तो बच्चों वो जो सारे के सारे हो गए अब वो हो गए ऑटोट्रॉप्स। क्लियर। और जिस तरीके से ये काम करते हैं, इनका जो तरीका होता है अपना खाना बनाने का बच्चों, उनको उस तरीके को बच्चों हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस, यानी प्रोसेस होता है। फॉर एग्जाम्पल एक ऑर्गेनिज्म है, वो ऑर्गेनिज्म क्या कर रहा है, जैसे फॉर एग्जाम्पल आप आंख बंद कर दिया, अब आंख बंद करके आप सो गए, खर्राटे चल रहे हैं आपको, तो आपको आप सो रहे हो, तो इस, इस, इस आप रात में क्या हुआ, आप रात में, अ, अपने बेड पर लेटे, आपने क्या किया, अभी जो सर्दी चल रही तो कंबल आपने ओढ़ा और आपकी खर्राटे शुरू हो गए, ठीक। तो आप इसे क्या कहोगे, मैं कहूंगा ये ही इज प्लेइंग, अ, फुटबॉल, क्रिकेट। नहीं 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 नहीं, मैं नहीं कह सकता, मैं बोलूंगा मेरे को बोलना पड़ेगा कि ही इज गेटिंग स्लीप। क्यों? क्योंकि हो क्या रहा है, क्योंकि वो प्रोसेस है, वो काम हो रहा है वहां पर। ऐसे ही जब लि-, जितने भी ऑटोट्रॉपिक वाले यानी जितने भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, वो जो अपना खाना बनाते हैं, उस खाना बनाने के तरीके को बच्चों हम बोलते हैं फोटोसिंथेसिस। जी हाँ, जितने भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं, अब ये ग्रीन प्लांट जो है फोटोसिंथेसिस करते हैं, किसके, किसके अलग सनलाइट लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं, है ना, सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर। जैसे मैंने अभी आपको बताया, देखो यहां पर आप देखेंगे यहां पर वाटर है, यहां वाटर है, यहां पर कार्बन डाइऑक्साइड है, यहां पर क्या है आप अगर देखेंगे यहां कार्बन डाइऑक्साइड है। तो ये दोनों की रिएक्शन होगी किसकी प्रेजेंस में, सनलाइट की प्रेजेंस में। और क्या निकलता है बाहर, ऑक्सीजन बाहर निकल जाएगा, और क्या बनेगा, शुगर, यानी हम कह सकते हैं कार्बोहाइड्रेट। चलो जरा फोटोसिंथेसिस को भी समझ लेते हैं, क्या होता है फोटोसिंथेसिस। <clears throat> आपको I hope so दिख रहा होगा ना बच्चों, अगर नहीं दिख रहा तो फिर मैं इसका पीछे का बैकग्राउंड चेंज करता हूं। आप मुझे जल्दी से बताइए क्या आपको जो विजिबिलिटी है वो प्रॉपर हो रही है? आपको आवाज यानी वॉइस और विजिबिलिटी, जी हाँ वॉइस और विजिबिलिटी अगर ओके है तो प्लीज आप मेरे को ओके लिखकर भेजिए बेटे। कहकशा है, कपिल है, बहुत सारे बच्चे हमारे साथ हैं। आपकी विजिबिलिटी और आपको आपकी विजिबिलिटी ठीक है यहां पर और वॉइस अगर बिल्कुल सही है तो प्लीज आप मेरे को रिप्लाई करें। यस सर, मोहित रोहित मोहित बोल रहे हैं, यस सर, ठीक है बेटा। और कोई किसी को प्रॉब्लम हो तो आप मेरे को बताएं, will try to next time के हम इसका बैकग्राउंड चेंज करेंगे और अच्छी क्वालिटी लाएंगे। आफरीन, thank you बेटा आफरीन। अगर आप यहाँ जुड़ी हुई हैं तो जुड़े रहिए क्योंकि अच्छा है ये, ठीक है। उज्जवल जाट है बेटा, I hope so आप न्यू स्टूडेंट न्यू हैं तो प्लीज अगर आप न्यू हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दिए बेटा। अ, जोया है सब, अच्छा ठीक है, सही बोल रहे हैं, ठीक है ठीक है, thank you Sameer. तो अब हम बात करते हैं, समझते हैं फिर दोबारा कि फोटोसिंथेसिस क्या होता है। सिंपली फॉर्म में समझते हैं। एक पहले इसको समझ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। It is a physiological process by which plant cell containing chlorophyll produce food in the form of carbohydrate using carbon dioxide, water and light, यानी light energy. Oxygen is released as by the by product of this process. मतलब फोटोसिंथेसिस एक वो प्रोसेस है बच्चों, ध्यान रखिएगा, फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जिस प्रोसेस में एक प्लांट ने क्या किया है, समझना, एक प्लांट की लीफ ने और लीफ के अंदर कोई सेल ने, प्लांट की लीफ ने, लीफ के अंदर सेल ने, सेल भी कौन सी होती है, मीसोफिल सेल्स होती हैं। मीसोफिल सेल ने क्या किया है कि कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, जी हां, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, चलो ले लिया। फिर क्या हुआ है, सनलाइट, ऊपर से सनलाइट आई एनवायरनमेंट से और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में इन लोगों ने जब रिएक्शन करी तो क्या बना, बना बच्चों ग्लूकोज। जी हां, और हमेशा याद रखना ग्लूकोज का formula C six H twelve O six, C six H twelve O six, जी हां, ये ग्लूकोज का फॉर्मूला है। ग्लूकोज बना, ठीक, किसकी फॉर्म में, कार्बोहाइड्रेट की फॉर्म में, और ऑक्सीजन क्या निकल गया है बच्चों, बाहर निकल गया, जिसको है ना आप देखो कार्बोहाइड्रेट मतलब शुगर हम कह सकते हैं इसको, ठीक है, we can say sugar also, ठीक। तो क्या हो रहा है कि फोटोसिंथेसिस वो प्रोसेस है जिसमें प्लांट बाहर से कार्बन डाइऑक्साइड लेता है एनवायरनमेंट से, जमीन से पानी वाटर लेता है, और सूरज की रोशनी में सन और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में यहां पर क्या होता है, मीसोफिल सेल के अंदर एक रिएक्शन होती है। उस रिएक्शन के होने से बच्चों क्या बनता है, यहां ग्लूकोज बनता है, और उस ग्लूकोज को वो यूज करता है। Then उसको उसके बाद जब यूज किया, ध्यान रखना बच्चों, जब एक प्लांट जो है उसको यूज कर लेगा तो यूज करने के बाद जो बच गया, जी हाँ, जो, जो एक्स्ट्रा एनर्जी बच गई है उसको वो सेव करता है स्टार्च की फॉर्म में। किसकी फॉर्म में? स्टार्च की फॉर्म में। अब स्टार्च कहां मिलता है? किसी भी प्लांट्स के अंदर मिलने वाला जो उसका फ्रूट है, ठीक है, वो फ्रूट के अंदर स्टार्च मिलता है। मतलब सारी एनर्जी पहले उसने यूज की, जो एनर्जी बच्चों बच जाती है उस एनर्जी को वो स्टार्च की फॉर्म में फलों के अंदर रख देता है और उन फलों को हम खाते हैं और इससे हमें एनर्जी मिलती है। कैसे एनर्जी मिलती है वो भी अभी आपको बताऊंगा मैं, ठीक। I hope so इसकी बात समझ में आ गई होगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्या लिखा हुआ है। अब आपने कहा चलिए ठीक है, इस बात समझ में आ गई। अब आप कह रहे हो क्लोरोफिल, भाई आपने कहा सर हमें बात समझ में आ गई है कि वाटर लिया, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, ऊपर से क्या आ गई है, ऊपर से आपने कहा चलो सनलाइट आ गई, तो मैंने देखा, बट यहां पर आप किसकी बात कर रहे हो? आप बात कर रहे हो क्लोरोफिल की। अब ये क्लोरोफिल क्या है जरा इसको समझ लेते हैं। क्लोरोफिल क्या है? It is the green pigment. जी हाँ, आपको दिखाई दे रहा हूं यहाँ पे सेल में दिखाई दे रहे होंगे ना, छोटे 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 नन्हे नन्हे से, ठीक है, चुन्ने चुन्ने से, ठीक। ये क्या है? Green pigment found in green plant, हमेशा ग्रीन प्लांट्स में मिलते हैं। क्लोरोफिल प्रेजेंट इन क्लोरोप्लास्ट, कहां मिलेंगे ये? क्लोरोप्लास्ट में मिलेंगे बच्चों, ठीक है। अब बात आई, चलो ठीक है, आपने कहा कि क्लोरोफिल कहां मिलेगा? क्लोरोप्लास्ट में मिलेगा। तो क्लोरोप्लास्ट क्या होता है भाई, तो जरा ये भी समझ लेते हैं। तो chloroplast is membrane bound oval shape organelle, मतलब मेम्ब्रेन बाउंड, बार बार बायोलॉजी में एक वर्ड आता है बच्चों, मेम्ब्रेन बाउंड। तो एक ऐसी चीज, फॉर एग्जांपल, फॉर एग्जांपल बोलो लाइव क्लास ले ली सर की, फॉर एग्जांपल ये कोई, ये कोई चीज है, माना फॉर एग्जांपल हमने माना ये है।
अंकल सर की लाइव क्लास चल रही है।
अब क्या हो रहा है यहां पर आप देखेंगे तो यहां पर आप देखोगे इसको हमने क्या कर दिया है,
ये पौने दस तक चलेगी।
अब हमने यहां पर इसके ऊपर क्या बना दिया बच्चों, एक कवर चढ़ा दिया। तो ये जो ऑर्गेनेली है ये मेम्ब्रेन बाउंड है, क्लियर। अब वहीं पर आप अगर फॉर एग्जांपल हम वापस चलते हैं, आप ये आ जाओ, ठीक, तो आप देखोगे कि यहां मान के चलो फॉर एग्जांपल ए और बी, तो ए क्या है, ए के ऊपर आपने कवर लगा दिया, तो ये हो गई बच्चों मेम्ब्रेन बाउंड, यानी इसके ऊपर आपने एक मेम्ब्रेन लगा दी है। और ये क्या है, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड है, नॉन मेम्ब्रेन बाउंड है, यानी इसके ऊपर मेम्ब्रेन नहीं है। बहुत कंफ्यूजन होता है मेम्ब्रेन बाउंड क्या होता है, ठीक है। ओवल शेप हम जानते हैं, जैसे हमारी अर्थ होती है उस तरह का शेप होता है, लाइक एग, ओवल शेप हो गई है। अब क्या कह रहा है, सेल ऑर्गेनेली। ये वर्ड क्या है, सेल ऑर्गेनेली। सेल के अंदर, जी हाँ, जैसे हम लोग हैं, हमारी बॉडी के अंदर जितने भी और अंदर जो है ऑर्गन है, जितनी भी चीजें अंदर मिलेगी, फॉर एग्जांपल हम कहें हमारी बॉडी में भैया लीवर है, ठीक है, लंग्स हैं, ठीक है, स्प्लीन है, और एक्स वाई जेड जो भी है, वो सारे के सारे बॉडी के क्या कहला जाते हैं, ऑर्गन्स होते हैं, है ना। क्या होते हैं, ऑर्गन्स होते हैं। ऐसे ही सेल के अंदर मिलने वाले जितनी चीजें हैं वो सारी की सारी ऑर्गेनेली हैं। फॉर एग्जाम्पल पहले नंबर पर हम क्लोरोप्लास्ट रख सकते हैं, दूसरे नंबर पर हम गोल्जी बॉडी रख सकते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया कह सकते हैं, ठीक है, सेंट्रियोल्स कह सकते हैं, लाइसोसोम्स हैं। मतलब जितनी चीजें आपको इंटरनल मिलती हैं एक सेल के अंदर, वो क्या हो जाती हैं बच्चों, वो हो जाती हैं सेल की ऑर्गेनेली। क्लियर? तो अब क्या कह रहा है, chloroplast is the membrane bound oval, oval cell organelle. मतलब सेल के अंदर मिलेगा ये, सेल के अंदर आपको क्या मिल जाएगा, क्लोरोप्लास्ट मिल जाएगा। चलो जी मिल गया। आगे देखते हैं क्या लिखा है, it is enclose by the double membrane. जी हाँ, डबल मेम्ब्रेन। और आपको मैं एक बात बच्चों कहीं को लिख लीजिएगा जो बच्चे लाइव हैं, कि जहां पर भी आपको सेल के अंदर डबल मेम्ब्रेन वर्ड यूज हो जाए, यानी किसी भी सेल के अंदर अगर आपको ये वर्ड आके मिल गया कि डबल मेम्ब्रेन, तो बच्चों बिल्कुल आंख बंद करके समझ जाइएगा कि उसके अंदर अपना क्या है बच्चों, डीएनए है। ध्यान रखिएगा, वो ऑर्गेनेली अपना डीएनए ले, लेकर बैठी है। क्लियर? ऐसी कोई ऑर्गेनेली जहां डबल मेम्ब्रेन आ जाए, वो ऑर्गेनेली क्या लेकर बैठी है, और हम जानते हैं कहां कहां होती है। याद रखना बच्चों, एक चीज थोड़ा सा मैं थोड़ा सा ज्यादा जा रहा हूं, बट मुझे थोड़ा सा आ गया तो आपको मालूम होना चाहिए कि सेल के अंदर एक तो होता है न्यूक्लियस डबल मेम्ब्रेन। अगर हम प्लांट सेल की बात करते हैं, ठीक है, प्लांट सेल की बच्चों बात करता हूं, तो पहले नंबर पर न्यूक्लियस, दूसरे नंबर पर क्लोरोप्लास्ट और तीसरे नंबर पर माइटोकॉन्ड्रिया। जी हाँ, ये तीनों डबल मेम्ब्रेन है। और जब डबल मेम्ब्रेन है तो सिंपल सी बात है, इनके ऊपर पास अपना अपना डीएनए मौजूद है। क्लियर? न्यूक्लियस के लेवल पर नहीं होता, बट डीएनए होता है। ठीक, अब क्या कह रहा है, enclosed by the double membrane. चलो डबल मेम्ब्रेन है, ये आउटर मेम्ब्रेन हो गई, ये इनर मेम्ब्रेन हो गई, आपको डायग्राम में दिखाई दे रहा होगा, that is called outer membrane. और यहां पर आ गई है बच्चों, ये रही इनर मेम्ब्रेन। चलो जी आ गई है। It's contain the closely packed flattened sac called thylakoids. और इसके अंदर सिक्के की तरह जो है लगे हुए हैं, यहां सिक्के की तरह लगे हुए हैं बच्चों, इनको बोलते हैं थैलेकॉइड्स। ये थैलेकॉइड्स होती है, है ना, ये देखो थैलेकॉइड्स होती हैं। अब थैलेकॉइड के अगर आप जैसे वो ना, आप वो रखते हो खरीज, खरीज की पूरी एक वो बना दो आप इस तरह की, सिक्कों की खरीद के ना ऐसे लाइन सी बना दो। तो ये जो पूरी लाइन आई आपकी, जैसे आपने बोला यहाँ पर दस सिक्के रख दिए दस दस के, तो कितना आपने बोला जी ये सौ रुपए की एक लाइन है, ठीक। तो ऐसे ही इस जो लाइन है बच्चों, इस लाइन को बच्चों बोलते हैं ग्रेना या ग्रेनम, ध्यान रखना। तो पूरी लाइन आपकी ग्रेना या ग्रेनम हो गई, एक थैलेकॉइड हो गई। क्लियर? क्या लिखा है? Sac like thylakoid and chlorophyll is present in the thylakoid. Actually ये वाले जो क्लोरोफिल हैं वो इन थैलेकॉइड के अंदर हैं, यहां देख रहे हो, इसीलिए क्लोरोफिल क्लोरोप्लास्ट में है। क्लियर? क्योंकि क्लोरोप्लास्ट के अंदर थैलेकॉइड्स हैं और उसके अंदर क्या है बच्चों, क्लोरोफिल्स हैं। क्लियर? क्या लिखा है? Thylakoid cells are arrange into the pier celled grana. जी हाँ, एक पिलर की तरह है, lying in the colourless ground substance called stroma. अब क्या लिखा है? स्ट्रोमा मतलब क्या है कि जिसके अंदर मौजूद है। जैसे फॉर एग्जांपल आपने क्या किया, आपके घर में, घर के अंदर अगर बच्चों कस्टर्ड खाते हैं ना, कस्टर्ड होता है फॉर एग्जांपल, मैं ये हटा देता हूं आप लोगों के लिए, इजी हो जाएगा, ठीक। कस्टर्ड होता है ना, कस्टर्ड फॉर एग्जांपल ये आपका क्या बनाया, म-, एक बाउल है और बाउल के अंदर हमने क्या बना रख दिया भाई, ये बा-, ये बाउल के अंदर हमने कस्टर्ड रख भर दिया ये सारा, ठीक है, ये कस्टर्ड हो गया। अब क्या होता है, इस कस्टर्ड के अंदर आप देखोगे तो आपको क्या मिलेगा, कस्टर्ड के अंदर आपको फॉर एग्जाम्पल मम्मी ने ये जो है बादाम रख दिए, ठीक है, और क्या क्या आता है भाई, काजू, आ, काजू भी होते हैं, काजू भी हैं और, अ, बनाना भी है, है ना। तो एक्चुअली ये सारे के सारे किसके अंदर मौजूद है, ये कस्टर्ड का एक लिक्विड बना हुआ है ना, उसके अंदर मौजूद है। तो ऐसे ही बेटा सिंपल सा फंडा है कि यहां पर भी क्या है, यहां के अंदर भी एक लिक्विड है जिसके अंदर ये मौजूद हैं सारे के सारे, यानी रखे हुए हैं। ऐसे खाली सा नहीं है कि आपने क्या लिया, आपने कोई खाली सा बॉक्स लिया, उसे हिलाया तो देखा रहा बड़े सारे पैसे हैं भैया, तो गुल्लक है हमारी, बहुत सारे पैसे हैं इसके अंदर, तो ऐसा नहीं होता, बल्कि वो रुके हुए हैं, ठीक। तो जिस लिक्विड में ये रुके हुए हैं बच्चों, उस लिक्विड या उस सब्सटेंस को बच्चों हम बोलते हैं स्ट्रोमा। क्या कहते हैं उसको? स्ट्रोमा कहते हैं। तो I hope so आपको इतनी बात समझ में आई, यहां तक तो कोई कंफ्यूजन नहीं है। <clears throat> बेटे मैंने कहा था आप लोगों से थोड़ा उस पर काम चल रहा है, बट कल नाइन ओ क्लॉक, जी हाँ कल नाइन ओ क्लॉक आप लोगों की क्लास होगी, ट्वेल्थ की क्लास होगी और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम डिस्कशन करेंगे, है ना। क्योंकि देखो क्या हो रहा है कि बेटा मैं अकेले, देखो टू दी फ्रैंक, <laughs> आई एम, मैं थोड़ा सा अकेला हूँ यहाँ पर, है ना, मेरे साथ बस एक, आ, मेरे छोटे भाई बैठे हैं, ठीक, वो बेचारे वर्क कर रहे हैं। तो साहब मुझे एक दिन का टाइम दीजिए, अब हम अल्टरनेट करेंगे। एक दिन हमारी क्या होगी, मंडे हमारी अगर टेंथ क्लास है तो ट्यूसडे हमारी ट्वेल्थ क्लास होगी, ठीक है ना सर। देखो ये हमारे भाई बोल रहे हैं कि सर सही है, मैं आपके साथ हूं, आप हो मेरे साथ भाई?
नहीं है, अभी आवाज नहीं आ रही है भैया, देख लो यार, बता लो बता लो इनको सर को, ठीक है। तो इस तरह से है ना, ठीक है। <clears throat> चलिए बच्चों प्लीज आप जरा ध्यान यहां दीजिए, आप लोग ट्वेल्थ क्लास में हैं तो आई होप आपको यहां तक क्लियर हो गया होगा। अब जरा हम आगे चलते हैं, ठीक है। आगे बच्चों देखते हैं आगे क्या लिखा हुआ है। The cell present in spongy mesophyll. अब आप कह रहे हो क्लोरोप्लास्ट भी कहां मौजूद है, तो बच्चों क्लोरोप्लास्ट भी यहां पर है, ये मीसोफिल सेल्स होती है, याद रखिएगा। These are the mesophyll cells. Mesophyll cells में क्लोरोप्लास्ट है, क्लोरोप्लास्ट में थैलेकॉइड्स हैं और थैलेकॉइड्स के अंदर क्लोरोफिल है। क्लियर? तो आपसे कोई पूछे कि प्लांट सेल के अंदर कहां पर फोटोसिंथेसिस हो रहा है, तो आप बोल सकते हो मीसोफिल सेल्स में हो रहा है। कोई पूछे जी मीसोफिल सेल्स में कहां हो रहा है, तो आप कह सकते हो क्लोरोप्लास्ट में हो रहा है। कोई पूछे क्लोरोप्लास्ट में भी कहां होता है, आप बोल सकते हो थैलेकॉइड्स में होता है। कोई पूछे मेरे भाई थैलेकॉइड्स में भी कहां होता है, तो आप कह सकते हो फिर मेरे लाल कि वो होता है आपकी क्लोरोफिल में, इसीलिए उसको साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस भी कहा जाता है। जी हाँ, this is the site of photosynthesis. Clear? अब एक और वर्ड आ जाता है बच्चों, स्टोमेटा। क्या होता है स्टोमेटा? ध्यान रखिएगा, जैसे हम सांस लेते हैं तो ऊपर वाले ने, रब ने हमारे मुंह बनाया, हमारी नाक बनाई है, दोनों में यहां there the two holes and मुंह आल्सो होल आल्सो। तो ऐसे ही प्लांट्स के अंदर भी हवा को जाने के लिए, आने जाने के लिए एक रास्ता बनाया, एक दरवाजा तो नहीं कह सकता हूं मैं, खिड़की बनाई छोटी सी, ठीक है। उस खिड़की को बच्चों हम बोलते हैं स्टोमेटा। क्या लिखा है जरा देख लेते हैं। Stomata minuting minute opening present in the epidermal layer of leaf. Minute मतलब बायो में माइन्यूट का मतलब बारीक होता है। Clear? They are responsible for gases exchange during the photosynthesis. यहां फोटोसिंथेसिस में बच्चों यहां से ही क्या होता है, यहां से ही गैसेस क्या होती हैं बच्चों, यहां आप देखोगे तो फोटोसिंथेसिस में ऐसा होता है कार्बन डाइऑक्साइड अंदर जा रहा है और ऑक्सीजन बाहर आता है। लेकिन रेस्पिरेशन के टाइम में क्या होता है कि ऑक्सीजन यहां पर इन करता है और कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाता है, ठीक है, यानी गैसेस का एक्सचेंज हो रहा है। इवन एक्सेसिव वाटर भी यहां से बाहर जाता है। ट्रांसपायरेशन में एक्सेसिव वाटर जो होता है, जो ज्यादा वाटर हो जाता है वो भी यहां से बाहर जाता है बच्चों, याद रखिएगा। तो ये वो होल्स होते हैं बारीक बारीक से, बहुत महीन महीन से, जहां से गैसेस का एक्सचेंज होता है, उसका नाम है स्टोमेटा। क्लियर? अब जरा एक और वर्ड आ जाता है, प्रोसेस ऑफ फोटोसिंथेसिस क्या होता है। तो बच्चों इस इक्वेशन को ध्यान रखिएगा, केमिकल इक्वेशन क्या होती है कि कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर, कहां पर क्लोरोफिल की, क्लोरोफिल ऑलरेडी कहां होता है हम जान चुके हैं, सनलाइट की प्रेजेंस में क्या मिलेगा आपको, C six H twelve O six glucose मिलेगा, और प्लांट क्या बाहर निकाल देगा बच्चों, वो निकालेगा ऑक्सीजन। देखो लिखा हुआ भी यहां पर है, light is absorbed by chlorophyll Light energy absorb convert into the chemical energy. जी हाँ, लाइट एनर्जी प्लांट ने लिया है और उसको केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है। ठीक, कोई आपसे पूछे भैया, इतना हमारे काम का नहीं है, यहां देखो कोई आपसे पूछने लगे कि बताओ भाई साहब क्या क्या जरूरी है फोटोसिंथेसिस के लिए, तो आंख बंद करके लिख देना chlorophyll, light, carbon dioxide and water are the necessary for photosynthesis. Clear? Next देखते हैं बच्चों क्या लिखा हुआ है। अब तो हो गया ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, सेकंड नंबर पर आ जाता है आपका हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन। अब हेटेरोट्रॉपिक न्यूट्रिशन क्या लिखा हुआ है? लिखा हुआ है it is the mode of nutrition organism which cannot synthesize their own food but they are depend to another organism for food. मतलब ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना खाने के लिए खुद पर डिपेंड नहीं है, मतलब सिंपल सा यार, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना अपना आप नहीं बना सकते, उसे अपना खाना है तो उसे दूसरों पर डिपेंड होना पड़ेगा। ऐसे ऑर्गेनिज्म के जो तरीका होता है वो ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है, और इन सबको बच्चों हेटेरोट्रॉफ्स भी कहते हैं। Sorry, heterotrophic mode of nutrition, heterotrophs लिखा हुआ है। Organism exhibiting the heterotrophic nutrition are called here heterotrophs. मतलब हर वो ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना अपने आप नहीं बना सकता वो सारा हेटेरोट्रॉफ्स है, और हर वो ऑर्गेनिज्म जो अपना खाना अपने आप बना लेगा, अपनी बॉडी में अपने आप अपना खाना बना सकता है, वो कौन है बच्चों? ऑटोट्रॉफ्स है। ठीक है, अपना खाने का मतलब ये नहीं कि सर हम तो मैं, मैं चाय बनाना होता है मैं अपना आप चाय बना लेता हूं, नहीं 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 नहीं, ऐसा नहीं होता। अपनी बॉडी के अंदर, आप अपनी बॉडी के अंदर चाय नहीं बना सकते, आप अपनी बॉडी के अंदर छोले कुलचे नहीं बना सकते, ठीक है, आप अपनी बॉडी के अंदर बिरयानी नहीं बना सकते, है ना, नहीं बना सकते ना, क्योंकि क्यों? क्योंकि वी आर द हेटेरोट्रॉफ्स, हम हेटेरोट्रॉफ्स हैं। या तो हम किसी एनिमल पर डिपेंड हैं, या मेरे लाल हम किसके ऊपर हैं? प्लांट के ऊपर डिपेंड हैं। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जो एनिमल या प्लांट्स पर डिपेंड होते हैं वो क्या होते हैं बच्चों? हेटेरोट्रॉफ्स होते हैं। एग्जाम्पल में आप इसको कोट ले सकते हैं। बेस्ट एग्जाम्पल क्या है ये आप देख सकते हो, पूरे के पूरे जितने भी हायर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, फिर चाहे वो फिर चाहे वो एक लिविंग ऑर्गेनिज्म में ये सारा का आप ग्रुप देख सकते हो, या फिर आप और हम, जी हाँ, हम भी क्या है, हेटेरोट्रॉप, हेटेरोट्रॉफ्स हैं। अब आ जाइए, हेटेरोट्रॉफ्स भी कितने तरह के होते हैं भाई? हम अपना खाना अपना आप नहीं बना सकते, दूसरे पर डिपेंड है, पर किस तरह से दूसरों पर डिपेंड है भाई ये भी तो बताओ। तो हम type of heterotrophic mode of nutrition देख लेते हैं। पहले होते हैं बच्चों सेप्रोफाइटिक। जी हाँ, सेप्रोफाइटिक क्या कह रहा है? Organism obtain their food from dead and decaying plants and animals. Example में मशरूम। सीधा सी बात है भैया, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो मरी हुई सड़ी हुई चीजों पर डिपेंड हैं, वही बच्चों क्या होते हैं? वो होते हैं हेटेरोट्रॉफ्स, सॉरी सेप्रोफाइटिक, है ना। क्या होते हैं? सेप्रोफाइटिक हो सकते हैं। और ये कहा जाता है बच्चों कि saprophytic is the cleaning staff of the god. जी हाँ, आप देखो यार, फुई है, फुई है फंजाई, जिसको हम जानते हैं नॉर्मली फुई के नाम से जानते हैं। तो कभी सोचो यार ऊपर वाले ने फुई बनाई यार, कहीं भी लग जाती है, मतलब प्लांट में भी लग जाएगी, जमीन पे भी लग जाएगी, वुड पे लग जाएगी, किसी पे भी, इंसानों पे भी लग जाती है। क्या काम क्या है इसका यार? बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट काम है इसका, ये सेप्रोफाइटिक है। आपके घर के अंदर अगर चूहा मरा, सोचो आपके घर के अंदर चूहा मरा तो आपको स्मेल आई, आपने सोचा यार बीमारी फैल जाएगी, चूहा को उठाओ फेंको भाई बाहर, ही तो गड़बड़ कर देगा सारा, नुकसान हो जाएगा इससे तो हमारा। लेकिन मेरे लाल, मेरे बच्चों, सोचो कभी कि ऊपर वाले ने जंगलों के अंदर नजर कितने ऑर्गेनिज्म रोज मरते होंगे, फिर उनका क्या, फिर तो, तो वो सड़ेंगे, खराब होंगे, तो दूसरा वाला जो ऑर्गेनिज्म वो तो मर जाएगा, उससे बीमारी फैल जाएगी। तो उसके लिए ऊपर वाले ने सेप्रोफाइटिक रखा कि जब ये सड़ाएँगे भी यही और खाएँगे भी यही। जी हाँ, ये सड़ाते भी हैं और खाते भी हैं, सड़ी हुई चीजों को खाते हैं, तो वो हो जाते हैं बच्चों हमारे सेप्रोफाइटिक्स। यहां पर आप बात करें मशरूम लिख सकते हैं। दूसरा आता है पैरासाइटिक। जी हाँ, पैरासाइटिक क्या होते हैं? ये सड़ा कर नहीं खाते, बल्कि ये हमारी बॉडी पर या अनदर ऑर्गेनिज्म की बॉडी पर उन्हें थोड़ा सा परेशान करते हैं, उन्हें थोड़ा सा नुकसान दे उठा देते हैं और अपना खाना ले लेते हैं। जैसे कि मच्छर, मच्छर एक क्या है बच्चों? पैरासाइट है। जैसे कि लीच एक पैरासाइट है। ऐसे ऑर्गेनिज्म जो हमारी बॉडी के ऊपर हैं वो एक्सोपैरासाइट हैं, और जो हमारी बॉडी के अंदर, जी हाँ हमारी आंतों में मिलने वाले, वो सारे के सारे क्या हैं? एंडोपैरासाइट हैं। ठीक है, एक हो गया एक्सोपैरासाइट और एक हो गया बच्चों एंडोपैरासाइट, दो तरह से हैं। क्लियर? क्या लिखा हुआ है एग्जाम्पल में? हम क्या कर सकते हैं बच्चों? लीच कर सकते हैं, यानी जो हमारी बॉडी के ऊपर से खाना ले रहे हैं वो एक्सोपैरासाइट, और जो अंदर जाकर ले रहे हैं वो एंडोपैरासाइट। अब एक आते हैं बच्चों होलोजोइक। होलोजोइक कौन होते हैं? होलोजोइक में बच्चों आते हैं हम, आप, हम यार, और जो बड़े ऑर्गेनिज्म है, ये पहले खाते हैं और फिर डाइजेस्ट करते हैं, पहले खाते हैं फिर डाइजेस्ट करते हैं। सेप्रोफाइटिक में पहले डाइजेस्ट करेंगे फिर खाएँगे, ठीक। पैरासाइटिक में डाइजेस्ट हुआ हुआ खा लेंगे, और जो होलोजोइक है पहले खाएँगे फिर डाइजेस्ट करेंगे, वो उसमें कौन आते हैं बच्चों? आप और हम, और जो हायर ऑर्गेनिजम्स आते हैं, वही लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। क्लियर? चलिए कोई बात नहीं, नेक्स्ट देखते हैं बच्चों nutrition in amoeba. Nutrition in amoeba में एक समझ लेते हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्या लिखा हुआ है? अमीबा इंगल्फ। इंगल्फ का मतलब होता है लेना। तो अमीबा देख, फॉर एग्जांपल ये अमीबा है, अमीबा के पास कोई फूड पार्टिकल आया तो अमीबा क्या करता है, अब इसके पास हाथ तो नहीं है, चम्मच चम्मच तो नहीं है, तो ये अपने इस तरह के देख रहे हो, ये इस तरह का पोर्शन आगे निकालता है, प्रोजेक्शंस निकालता है बाहर, उसको बच्चों बोलते हैं सीडोपोडिया। जी हाँ, सीडोपोडिया। और पोडिया, पोडिया का मतलब ही होता है बच्चों फूट, ठीक है ना, पैर होते हैं। और बायोलॉजी में एक वर्ड आता है बच्चों सीडो, सीडो का मतलब ही होता है फॉल्स, झूठा, नकली। तो ऐसे पैर जो नकली पैर हैं उनकी हेल्प से ये इंटरनल करता है, उसको अंदर ले लेता है, ठीक है। तो ये चलने का काम भी करते हैं और फूड को इंगल्फ भी करते हैं। फिर फूड क्या जाएगा, अमीबा के अंदर आएगा फूड वैक्यूल में, वहां पर उसके ऊपर कुछ एंजाइम काम करेंगे, वो डाइजेस्ट होगा, महीन महीन चीजों में डिवाइड हो जाएगा और फिर बॉडी में एब्जॉर्ब होगा, और फिर उसकी जो एब्जॉर्प्शन जो बच जाएगा उसे बाहर निकाल दें, उसे हम इजेशन कहेंगे। तो जो बॉडी ने अमीबा में नहीं लिया वो इंजेशन, उसके बाद जो हुआ डाइजेशन, डाइजेशन के बाद होता है एब्जॉर्प्शन, एब्जॉर्प्शन के बाद होता है एक्सक्रीशन या इजेशन, पहला इंजेशन और लास्ट वाला इजेशन, ये अमीबा में है। अगर हम यही बात करें पैरा, पैरामीशियम में, तो आप देखो बच्चों यहां पर पैरामीशियम की आपकी बॉडी दिखाई दे रहा है, ये सीलिया है, सीलिया ये इसके मूवमेंट में हेल्प करती हैं। और अगर कोई खाना यहां आ गया तो बच्चों ये आप देख रहे हो ना बकल ओवर क्या सकते हैं, इसको हम बोलते हैं ग्रूव, ओवल ग्रूव, और यहां से खाना अंदर जाता है बच्चों, यहां से खाना अंदर जाता है, ठीक है। लिखा हुआ भी है the food is taken in at the specific spot, नाम है इसका groove. The food is brought close to the oral groove by the cilia, cilia के हेल्प से ओवल ग्रूव में जाएगा, present on the body surface और पैरामीशियम। पैरामीशियम सरफेस पर अगर कोई फूड आ गया तो ये क्या करती है, हिलती रहती है, पैरामीशियम को आगे भी भेजने का काम इन्हीं का है। और ये क्या करती है, धीरे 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 अगर आप देखोगे तो खाना इसके हेल्प से अंदर जाता है सीलिया की हेल्प से। बैक्टीरिया चलता है फ्लैजेला की हेल्प से, फ्लैजेला बड़ा होता है, सीलिया छोटे छोटे होते हैं, ठीक है, याद रखना बच्चों। अब आ जाइए मोस्ट इंपॉर्टेंट बच्चों, मोस्ट इंपॉर्टेंट है nutrition in human being, most important topic है। यहां से क्वेश्चन आपको हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आपको यहां से देखने को मिलेगा मिलेगा, ठीक है। यहां पर आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने को मिलेगा, मैं लिख कर दे रहा हूं बच्चों, क्या है जरा देख लेते हैं बच्चों, ध्यान रखना। ये है बच्चों हमारा एलिमेंट्री कैनाल, जी हाँ एलिमेंट्री कैनाल, या इसको गट भी कहते हैं बच्चों, गट भी कहते हैं, जिसके अंदर सबसे ऊपर आ जाता है हमारा माउथ, माउथ या और माउथ के अंदर मिलेगी हमें सलाइवा। जी हाँ, जैसे माउथ में हमने कोई चीज खाना खाते हैं ना तो पहले चबाएंगे, टीथ देन टंग, और उसके बाद सलाइवा, दिया ना, ये सलाइवरी ग्लैंड जहां से सलाइवा सिक्रीट होता है। उसके बाद सिक्रीट होने के बाद ओसोफेगस से नीचे जाता है, ये ओसोफेगस है, इसे बच्चों हम फूड पाइप, ये पी है बच्चों सॉरी, ये फूड पाइप के नाम से जाते हैं। फिर फूड पाइप से सीधा स्टमक में आएगा, स्टमक से होता हुआ कहां पर आएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में, यहां पर भी कुछ होगा जो होगा बताता हूं आपको। देन फाइनल लार्ज इंटेस्टाइन में, लार्ज इंटेस्टाइन से अनएब्जॉर्ब्ड फूड या वेस्ट मटेरियल एनस की हेल्प से बाहर निकलता है। अब कैसे जाएगा जरा मैं आपको बताता हूं बच्चों, देखते हैं क्या लिखा हुआ है एलिमेंट्री कैनाल में कि alimentary canal is a long tube Extending from the mouth to anus. क्या है? एलिमेंट्री कैनाल एक लंबी ट्यूब की तरह है बच्चों, ट्यूब की तरह है। और यहां पर आप जो देख रहे हो ना, ये स्टमक हुआ, ये सारी चीजें हुई हैं, क्या है ये? इसका मॉडिफिकेशन है। ट्यूब क्या है? मॉडिफिकेशन कर गई है। तो मॉडिफिकेशन है किसका? एलिमेंट्री कैनाल का। कहां से शुरू हो रही है? माउथ से शुरू हो रही है और एनस पर जाकर बच्चों कंप्लीट हो रही है। फूड इज च्यूड, जी हाँ, फूड को आपने च्यूड करा, खाया, चबाया, मिक्स्ड विद सलाइवा। जब आप किसी चीज, चीज खाना को खाते हो तो क्या करते हो? सलाइवा को उसको जो है, जो है, अ, सलाइवा से मिक्स हो जाती है with the help of tongue and teeth. जी हाँ, आपने खाने को चबाया दांतों से, उसके बाद जीभ ने क्या करा कि यहां पर जो हमारी सलाइवरी ग्लैंड्स हैं, उन सलाइवरी ग्लैंड ने क्या किया है? सलाइवा निकाला, वो सलाइवा हमारे खाने में मिक्स हुआ। अब उस खाने को, उस च्यूड फूड को बच्चों हम क्या कहें देखते हैं, saliva which contain salivary amylase act on the starch present in food. हमारे खाने में जो स्टार्च है, भाई मैंने आपको बताया, आपने कोई फल खाया, आपने कोई एप्पल लिया, तो एप्पल के अंदर क्या है? स्टार्च है। तो स्टार्च के ऊपर अटैक करता है हमारा कौन? सलाइवरी एमाइलेज, जिसको माल्टोज में कन्वर्ट करता है, याद रखना हमेशा। Saliva is secreted by the three pair of salivary gland. जी हाँ, हमारे यहाँ थ्री पेयर्स होती हैं बच्चों, यहाँ पर एक दो तीन, ठीक है। अब आपको अगर नेम बताओ तो आप रेगुलर बैचेस देखना, ठीक है, थोड़ा जल्दी चल रहा है यहाँ पर। Food is convert into the small particles and main, uh, made smooth by mixing it the mucus and saliva now called bolus. अब आपके खाने में क्या हो गया है? म्यूकस आ गया और क्या आ गई है? राल यानी सलाइवा आ गई। तो खाना क्या है? जो चिपचिपा सा हो गया, तो अब इजी हो जाएगा निगलने के लिए आपका। इजी कहां पर? जो है आपके फूड पाइप में। The bolus move down through the oesophagus. यहां पर जो ये खाना था इसके अंदर क्या करेगा? खाना धीरे धीरे नीचे आएगा, और नीचे आने के प्रोसेस को बच्चों हम बोलते हैं पैरास्टाल्टिक मूवमेंट। जी हाँ, यहां पर जो खाना आपका नीचे आ रहा है ना, एकदम धड़ धड़ से नीचे नहीं गिरेगा, बल्कि थोड़ा थोड़ा आराम आराम से नीचे आएगा। तो इस आने के तरीके को, इस आने के प्रोसेस को बच्चों हम बोलते हैं peristaltic movement. Once the bolus reach the stomach, अब एक बार जब ये यहां आ गया, स्टमक में आ गया, बोलस मतलब खाना, तो it acute upon the HCl. यहां पर जैसे ही खाना आया तो हमारे स्टमक से क्या निकलेगा? पहले निकलेगा बच्चों एचसीएल, हाइड्रोक्लो जो है हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलेगा, और क्या निकलेगा बच्चों? गैस्ट्रिक जूस निकलेगा, ठीक, और पेप्सिन आएगा। यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड, गैस्ट्रिक जूस और पेप्सिन निकलना शुरू हो जाता है, मतलब इसके ऊपर अटैक करेगा। चलो, HCl create the acidic medium from action of pepsin. पहले नंबर पर जो आपने खाना खाया है वो खाने को हमारा जो HCl है उसके अंदर आए हुए बैक्टीरिया को मार देगा। जब मार देगा तो इवन उसके बाद पेप्सिन आना है, तो पेप्सिन काम करता है हमेशा एसिडिक मीडियम में। तो पेप्सिन को काम करने के लिए एसिडिक मीडियम जो प्रोवाइड करता है बच्चों, वो प्रोवाइड करता है, याद रखिएगा, हमारा HCl। Then चलो भैया HCl आ गया, उसने मार भी दिया, पेप्सिन को काम भी कराने दे दिया। अब HCl तो बड़ा नुकसानदायक है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है यार, एसिड तो बड़ा प्रॉब्लम है, ठीक है, हमारे तो स्टमक को खराब कर देगा। तो ऊपर वाले ने क्या करा कि भैया ऐसा है, हम एक काम करते हैं, एक और चीज निकाल दे, इसका नाम है mucus, prevent the lining of stomach wall from acidic environment. यानी यहां पर फाइनली उसके बाद क्या निकलता है, म्यूकस निकलेगा मेरे लाल, और यहां पर जो म्यूकस निकलेगा वो म्यूकस यहां पर एसिडिक मीडियम को अल्कलाइन में कन्वर्ट करेगा, ताकि हमारा स्टमक से क्या हो जाए, हमारे स्टमक को नुकसान ना पहुंच जाए। किससे, HCl से। आगे देखते हैं क्या लिखा हुआ है। पेप्सिन जो आया, pepsin convert protein into the peptides, ध्यान रखना बच्चों, पेप्टिएज, ध्यान रखना, पेप्टिएज, ध्यान रखना, पेप्सिन प्रोटीन पर काम करता है, याद रखना हमेशा, पेप्सिन प्रोटीन पे काम करेगा और पेप्सिन को काम करने के लिए जो एनवायरमेंट प्रोवाइड कराएगा वो कराएगा बच्चों HCl, क्योंकि पेप्सिन हमेशा एसिडिक मीडियम में काम करता है। चलो जी हो गया। अब क्या होगा, the exit of food from stomach it's regulate by the sphincter muscles called pyloric sphincter या pylorus, which release small amount of partially digested food into the small intestine. अब यहां पर क्या होगा बच्चों, यहां पर ये देख रहे हो ना, ये हल्का सा बंद हो गया है बच्चों, इसको बोलते हैं स्पिंचर। हमारी बॉडी में न जाने कितनी जगह पर बच्चों क्या लगे हुए हैं, स्पिंचर लगे हुए हैं, स्पिंचर्स लगे हुए हैं, और इस स्पिंचर्स की वजह से ये बंद रहता है। अब यहां पर जो खाना आया था धीरे धीरे कहां आएगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में आएगा, ठीक, मतलब धीरे धीरे खुला, जैसे आपने देखा ना, जैसे आप, अ, टोटी आपने पानी लिया तो आप हल्का हल्का खोलते हो, हल्का हल्का पानी खोला, थोड़ा थोड़ा निकलता है, ऐसे ही स्पिंचर थोड़ा सा खुलेगा और जो है जो डाइजेस्टेड फूड है वो नीचे आएगा। इस स्पिंचर का नाम याद रखना बच्चों, पाइलोरिक स्पिंचर्स होते हैं। Small intestine is very long tube. अब स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंच चुका है। स्मॉल इंटेस्टाइन क्या है, ये देखो, ये वाली, ये वाली स्मॉल इंटेस्टाइन है बच्चों, क्या लिखा हुआ है, very long tube found in abdomen. जी हाँ, पेट के लिए हम बायोलॉजी में एब्डमन वर्ड यूज करते हैं, ध्यान रखना। सीने के लिए हम वर्ड यूज करते हैं बच्चों थोरेसिक, हम पेट के लिए वर्ड यूज करते हैं एब्डमन। अगर कहीं पर एब्डमन आया तो इसका मतलब पेट से रिलेटेड वर्क कोई बात हो रही है।
It is about six to seven metre. जी हाँ, हमारी स्मॉल इंटेस्टाइन सिक्स टू सेवन, एग्जैक्ट हम बात करें तो नॉर्मली सिक्स के बाद सिक्स मीटर होती है। Length about the three to four, three point five या थ्री सेंटीमीटर वाइड चौड़ी होती है, मतलब ये इस तरह से है ना। चलो हो गया। उसके बाद क्या होगा कि बाइल, बाइल कौन निकालेगा? हमारा लीवर निकालेगा। लीवर एक जूस निकालता है, उस जूस को बच्चों हम बाइल जूस कहते हैं, याद रखना बच्चों। क्या लिखा है? बाइल जूस, यानी बाइल इधर से आया और यहां पर आप बीच में देखोगे तो बच्चों यहां पर आपको यहां पर, आ, यहां ये वाला चीज ये देखोगे तो यहां पर आपको पेनक्रियाज मिलेगा। तो इधर से बाइल जूस, इधर से pancreatic juice secreted into the small intestine. मतलब यहां पर स्मॉल इंटेस्टाइन है तो यहां से तो ये लीवर बाइल सिक्रीट कर रहा है और यहां से ये क्या कर रहा है, पैनक्रियाटिक जूस सिक्रीट हो रहा है। चलो जी हो गया। अब हो कर क्या रहा है बाइल, कि bile act on the fat molecule. जी हाँ, फैट मॉलिक्यूल, जो आप फैट खाते हो, जो आपने बर्गर खा लिया, ये सबसे खतरनाक चीज होती है, सबसे लेट डाइजेस्ट होने में ऑयल और फैट्स होता है। And breaks them into the small fat droplets. जी हाँ, आपने जो ये फैट खा लिया, जो ऑयल खा लिया, इसको जो है पचाने में कौन हेल्प करता है? आपका लीवर करता है, इसलिए लीवर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो आपने जो खाया है, जो फैट आपने खा गया जबरदस्ती में, आपने जो ऑयल ले लिया, ऑयल इसलिए तो मना करते हैं क्योंकि क्या होता है, डाइजेस्ट ही नहीं होना। तो डाइजेस्ट कौन करेगा इसको? डाइजेस्ट करेगा बच्चों इसको बाइल करेगा। बाइल कौन निकालता है? लीवर निकालता है, ठीक है, लीवर से सिक्रीट होता है। This easy to action to of lipase on the fat and this process is called emulsification. Emulsification क्या है समझ लिया। नॉर्मली हम बात करें तो इमल्सिफिकेशन का मतलब होता है कोई लार्ज ड्रॉप है किसकी, ऑयल की या फैट की, उसको छोटे-छोटे पार्ट में डिवाइड कर दिया, तोड़ दिया बच्चों, उसको हम बोलते हैं इमल्सिफिकेशन, याद रखना। आगे क्या कह रहा है, अब पैनक्रियाज वाली बात कर लेते हैं। चलो, pancreas juice contain the different enzyme such as trypsin, lipase, maltase, peptides और sucrose, which act on the food convert into the simple unit of carbohydrate, protein और फैट। जी हाँ, मतलब जो आपने प्रोटीन खाया, आपके खाने में प्रोटीन था, आपके खाने में कार्बोहाइड्रेट था, आपके खाने में फैट था, इन सबको सिंपल में, क्योंकि तो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में खाए हमने, ये तो हमने कॉम्प्लेक्स फॉर्म में खाए हैं, तो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में हमने खाया तो हमारा काम नहीं चलेगा, हमें तो सिंपल वन में कन्वर्ट करना है। तो सिंपल वन में कन्वर्ट करने के लिए हमारा स्टमक, हमारा, हमारा लीवर बाइल जूस निकालकर, हमारा पैनक्रियास पैनक्रियाटिक जूस निकालकर उसको क्या करता है, सिंपल वन में कन्वर्ट करता है।
क्लियर? देखते हैं बच्चों यहां पर ही ना, ये बस ये चैप्टर हमारे ये टॉपिक कंप्लीट करते हैं। क्या लिखा हुआ है? Intestinal gland also secrete to intestinal juice. अब इंटेस्टाइन में भी भैया पहुंच गया, चलो जी पहुंच गया, इंटेस्टाइन में आ गया है। ऑल्सो कंटेन एंजाइम, इसमें भी एंजाइम है, मतलब अगर कोई कार्बोहाइड्रेट बच गया, कोई प्रोटीन बच गया, तो यहां बचाना नहीं है, बल्कि क्या करना है, फैट पर, कार्बोहाइड्रेट पर, प्रोटीन पर, इन सब पर काम होना है। और फाइनली हमारा खाना क्या हो जाएगा, डाइजेस्ट हो जाएगा। जब डाइजेस्ट हो जाएगा तो सारे डाइजेस्ट हुए हुए खाने को जो लिक्विड में कन्वर्ट हो गया, उसे हमारी बॉडी के में स्मॉल इंटेस्टाइन मिलने वाली विलाई और विलाई मिलने वाली माइक्रोविलाई क्या कर लेती हैं, सोख लेती हैं, एब्जॉर्ब कर लेती हैं। क्यों? क्योंकि माइक्रोविलाई के अंदर ब्लड की ऐसी कैपिलरीज होती हैं जो पूरे खाने को, डाइजेस्टेड फूड को सब जगह क्या करती हैं बच्चों, प्रोवाइड करती हैं। तो प्रेजेंस ऑफ ब्रश बॉर्डर, ये ब्रश बॉर्डर कहते हैं बच्चों इसको, देखना ब्रश की तरह होता है, ब्रश बॉर्डर कॉल्ड माइक्रोविलाई। फायदा क्या है? इंक्रीज ऑफ सरफेस एरिया। ध्यान रखना बच्चों, कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि माइक्रोविलाई का स्मॉल इंटेस्टाइन कहीं पर भी क्या फायदा होता है, तो बच्चों फायदा यह है इसका कि इससे क्या हो जाएगा, इसका बैकग्राउंड ब्लैक करना और सबको व्हाइट कर दो,
कर दो।
कर दो, अभी इतना टाइम लगेगा, पांच आठ मिनट हो जाएगा, सॉरी। <clears throat> तो हमने क्या कहा, हमने कहा कि भाई जो सरफेस एरिया है, जो सरफेस एरिया है उसको क्या करता है बच्चों, इंक्रीज करता है। सरफेस एरिया को इंक्रीज करने का काम कौन करता है, वो करती है हमारी माइक्रोविलाई, विलाई और माइक्रोविलाई। अब चलो जी सारा खाना हमने ले लिया, सारा खाना डाइजेस्ट हो गया, ले लिया, लेकिन कुछ ऐसा था जो डाइजेस्ट नहीं हो पाया। आपने पूरी मेहनत कर ली स्टमक ने, पूरी मेहनत कर ली बाइल जूस ने, पूरी मेहनत कर ली जो है पैनक्रियाज ने, लेकिन खाना डाइजेस्ट नहीं हो रहा भाई, खाने में बड़ी दिक्कत हो रही है, डाइजेस्ट नहीं होकर दे रहा। तो बॉडी ने कहा भाई ठीक है भाई डाइजेस्ट नहीं हो रहा तो क्या करना है, बाहर निकाल दो। तो जो अनडाइजेस्टेड फूड है sent in the large intestine, यहां पर रेक्ट जो है लार्ज इंटेस्टाइन, सीकम के हेल्प से लार्ज इंटेस्टाइन में आ जाएगा, वेयर वाटर एब्जॉर्ब्ड। और यहां से उस खाने के अंदर जो अभी हमने पानी वानी डाला था यार, उसको आ, क्या करने के लिए, डाइजेस्ट करने के लिए, यहां से पानी को एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। ठीक है जी, अब क्या होगा, the left over material in the large intestine is sent to the rectum, और सारे खाने को रेक्टम में लाकर छोड़ दिया जाएगा। This is called rectum. Rectum में उसके बाद क्या होगा, इट इज एक्सक्रीटेड, और खाने को बाहर निकाल जाएगा, out of the anus, anus से बाहर निकाल दिया जाएगा, जिसको आप वॉशरूम में जाते हैं। And the opening of anus is controlled by the anal sphincter. मैंने आपको बताया हर जगह क्या मिलते हैं बच्चों, स्फिंक्टर्स मिलते हैं।
क्लियर? आई होप सो आपको समझ में आई सारी बात ये। क्लियर? कोई दिक्कत तो नहीं है बच्चों? सॉरी मैं बहुत ज्यादा चाह रहा हूं कि मैं जल्दी पढ़ाऊं, बट मेरी मजबूरी है कि मैं कितना ही जल्दी पढ़ा लूं फिर भी, क्योंकि कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको समझना जरूरी है बच्चों। खाना पूर्ति नहीं करनी है हमें, मैं आपके साथ मेहनत कर रहा हूं। देखो इस बार के नोट्स अलग है, इस बार के नोट्स बिल्कुल अलग है, बिल्कुल अलग है, ठीक है। तो खाना पूर्ति नहीं करनी है बच्चों, हमें हमें मेहनत करनी है। आपने आधा घंटा एक घंटा आप लोगों ने दिया, thank you, thank you so much बच्चों। नेक्स्ट टाइम हम बात करेंगे रेस्पिरेशन में, और ये हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक होने वाला है। आई होप सो बच्चों आपको अगर ये पसंद, पसंद आई है, कल 9 बजे, जी हाँ कल 9 बजे, ठीक 9 बजे आप लोगों की ट्वेल्थ क्लास की बायोलॉजी स्टार्ट करेंगे हम, जिसमें मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को आपके लोगों के लिए लेकर आएंगे, जिससे आपको डेफिनेटली फायदा होगा। अब बच्चों आप लोगों को इतना प्यार देने के लिए बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया। बस प्लीज आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, हमारी मेहनत कामयाब कर दीजिए। पढ़कर मेहनत आपकी है, बस कोशिश बच्चों हमारी है। आज के लिए इतना ही। We will meet after the short break. जय हिंद, जय भारत।